अस्सलामुअलैकुम, welcome in the kitchen with Fahmida. आज जो छोटी सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो popcorns की रेसिपी है। बहुत ही छोटी सी रेसिपी है और बहुत ही सिंपल। आप इजीली घर पे popcorns किस तरह बना सकते हैं। आपको आ, किसी भी प्रेशर कुकर की, किसी भी ओवन की, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल देचकी में इसको इजीली बना सकते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की छोटी सी रेसिपी। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और पास दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। अब मैंने एक कढ़ाई ली है जिसके नीचे मैंने फ्लेम जला दी है लो टू मीडियम और इसमें मैंने डाल दिया है वन टेबलस्पून butter. Butter हल्का सा मेल्ट होता है। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चुटकी नमक। जैसे ही मक्खन मेल्ट हो जाएगा मैं इसमें डाल दूँगी दो प्याली corn. थोड़ा सा butter में इसको रोस्ट कर लेंगे। दो से तीन मिनट बस मैंने इसको हल्का सा रोस्ट किया है। अब मैंने इसको कवर कर दिया है एक लिड के साथ और लो फ्लेम पर हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक corns जो हैं वो प्रॉपरली popcorns में कन्वर्ट नहीं हो जाते। चलें जी, पाँच मिनट हो चुके हैं और इसके अंदर से आवाज़ popcorn के बर्स्ट होने की आना बंद हो गई है। इसीलिए अब मैं इसका कैप हटाऊंगी और हम देखते हैं। Popcorn बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। मज़े से आप इसको बॉक्स में डालें और अपने घर वालों को सर्व करें। मज़ेदार से popcorn सर्व होने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आपका जब दिल करे आप बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर पे corn से इजीली popcorns बना सकते हैं और गरम-गरम अपने घर वालों को, अपने बच्चों को सर्व कर सकते हैं। छोटी सी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरी रेसिपीज़ को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम फिर हाज़िर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।